नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, चावल के पानी को फेंकिए मत, हम आपको बताएंगे इसके आठ चमत्कारिक फायदों के बारे में, जिसके बाद आप इसे पीना जरूरी समझने लगेंगे। वर्तमान में लगभग हर कोई भोजन में चावल खाना पसंद करता है, लेकिन क्या कभी आपने चावल के गर्मा गर्म पानी का सेवन किया है, जिसे लोग माण के नाम से भी जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि उबले चावलों का पानी हमारी सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है? तो आइए जानते हैं आज हम सभी इसी बारे में। त्वचा और बालों के लिए अधिकांश महिलाएं खाने को स्वादिष्ट बनाने के चक्कर में खाद्य पदार्थों के लाभकारी स्वास्थ्यवर्धक बहुमूल्य तत्वों को फेंक देती हैं, जैसे चावल का माड़। चावल के माड़ यानी कि पकाते हुए बचा हुआ सफेद गाढ़ा पानी बहुत काम का होता है। उसमें प्रोटीन, विटामिन एवं मिनरल होते हैं जो स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होने के साथ साथ आपकी त्वचा और बालों के लिए भी फायदेमंद होते हैं। आपको विश्वास नहीं हो रहा है ना, लेकिन यहाँ हम आपको इसके बारे में बताने जा रहे हैं। जब आप अगली बार चावल पकाएं तो उसके पानी को फेंकें नहीं, उससे पहले जरूर सोचें। पेट के लिए जिन लोगों को अक्सर पेट की समस्या रहती है, ऐसे कमजोर पेट वाले लोगों के लिए चावल का माड़ बहुत फायदेमंद होता है। चावल का माड़ खाने से खाना पचाने में आसानी होती है। चावल में दूध मिला करके 20 मिनट तक ढक कर रख दीजिए, फिर उसे खाने से खाना ज़्यादा फायदा करेगा। इसके अलावा चावल का पानी डायरिया और कब्ज से तुरंत राहत देता है। इसके अलावा तुरंत एनर्जी मिलती है इससे। चावल का पानी तुरंत एनर्जी देने में भी मदद करता है। चावलों का पानी पीने से शरीर में स्फूर्ति बनी रहती है और एनर्जी मिलती है। इसमें मौजूद कार्बोहाइड्रेट्स की उच्च मात्रा के कारण यह शरीर को तुरंत एनर्जी देता है। इसीलिए जब भी आपको एनर्जी का स्तर कम हो रहा है तो चावल का पानी आप पिएं। त्वचा की चमक बढ़ाने के लिए चावल के पानी का उपयोग किया जा सकता है। आपको नुकसान पहुंचाने वाले कॉस्मेटिक्स का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं है। केवल चावल के पानी के द्वारा आप उजली और चमकीली त्वचा पा सकते हैं। इसके लिए आप कॉटन को चावल के पानी में डुबोकर इसे चेहरे पर लगाकर चमकीली त्वचा प्राप्त कर सकते हैं। चावल के पानी से दिमागी विकास और शारीरिक शक्ति बढ़ती है, साथ ही यह अल्जाइमर रोग को रोकने में मदद करता है। इसीलिए अगर आप दिमाग तेज करना चाहते हैं तो चावल के पानी को बेकार समझकर फेंके नहीं, बल्कि इसका इस्तेमाल करें। चावल का पानी हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करता है। चावल सोडियम में कम होने के कारण हाई ब्लड प्रेशर और हाइपरटेंशन से पीड़ित लोगों के लिए सबसे अच्छे आहार में से एक माना जाता है। बालों के लिए चावल का पानी बहुत फायदेमंद होता है। अगर आप पतले और बेजान बालों की समस्या से परेशान हैं तो चावल के पानी से बालों को धोएं। चावल के पानी से बालों को धोने से बाल घने होने के साथ साथ बालों में चमक भी बन जाती है। चावल के पानी को अपने बालों में लगाकर 20 मिनट के लिए छोड़ दें, फिर शैम्पू और कंडीशनर से धो लें, आपको लाभ दिखने लगेगा। आप महंगे ट्रीटमेंट के बिना पा सकते हैं सुंदर और चमकीले बाल।
इसके अलावा ये कैंसर से बचाता है। चावल का पानी पीने से कैंसर जैसी भयंकर बीमारी से भी राहत पाई जा सकती है। वैज्ञानिकों का मानना है कि चावल में ट्यूमर को दबाने वाले तत्व देखे गए हैं और शायद यही आंतों के कैंसर से बचाव का एक कारण होता है। तो देखा दोस्तों, आप सभी ने चावल खाते वक्त अगर आप उसके पानी का भी इस्तेमाल कर लेते हैं तो कितना फायदा होता है आपको। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।